आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। लोकसभा के अंदर Finance Bill जो है वो इंट्रोड्यूस कर दिया गया है, लेकिन जो लोकसभा के अंदर Finance Bill pass हुआ है उसमें कुछ चेंजेस हैं। सर कौन से चेंजेस? भाई साहब जो आपका Finance Bill आया था, ठीक है ना, फरवरी में, और जो लोकसभा के अंदर Finance Bill पेश हुआ है उसमें चेंजेस हैं GST को लेकर। सर ऐसा कैसे हो सकता है? हाँ ऐसा ही है। अगर आपको याद होगा कि फरवरी में एक GST काउंसिल की मीटिंग हुई थी, जिसे हमने अपनी मैगजीन में बताया था कि इस काउंसिल की मीटिंग में चेंजेस हुए हैं और एक्ट के अंदर वो चेंजेस करने पड़ेंगे। तो वो जो एक्ट के अंदर चेंजेस हुए वो जो Finance Bill Lok Sabha में पास हुआ है उसके अंदर हुए हैं। तो भाई ये चेंजेस आप पहली बार सुन रहे हो, ठीक है, GST काउंसिल की मीटिंग के बाद। तो एग्जैक्ट लैंग्वेज क्या है लॉ की वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। एक्ट आ जाएगा आपके पास आजकल में, उसकी कॉपी भी हम आपको शेयर कर देंगे, और अगर इसकी कॉपी चाहिए तो इसकी कॉपी आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ले सकते हैं। तो बात करते हैं कि क्या-क्या चेंजेज हुए GST में। इनकम टैक्स की बात करेंगे बाद में, अभी बात कर लेते हैं GST की। तो भाई यहाँ पर आपको आ जाना है पेज नंबर, ठीक है ना, जो भी है, ठीक है। यहाँ पर सेक्शन 23 जो हमारे फाइनेंस एक्ट में आया था और जो लोकसभा में इंट्रोड्यूस हुआ उसकी लैंग्वेज में चेंज है, ठीक है ना। जो फाइनेंस एक्ट में आया था उसके अंदर क्या लिखा हुआ था कि भाई सेक्शन 23 के अंदर, सेक्शन 23 किस चीज का होता है कि भाई इन इन लोगों को रजिस्ट्रेशन नहीं लेना। तो सेक्शन 23 में बता दिया था कि इन लोगों को रजिस्ट्रेशन नहीं लेना। अब इन्होंने सेक्शन 23 को चेंज कर दिया। इन्होंने क्या बोल दिया कि भाई सेक्शन 23 में हम नोटिफाइड करेंगे, ठीक है, कि इन इन लोगों को रजिस्ट्रेशन नहीं लेना है। और ये जो नोटिफाइड लोग होंगे ये कब से होंगे जी? 1 जुलाई 2017 से चेंजेज माने जाएंगे। तो यहां पर अगर आप लैंग्वेज देखोगे तो इन्होंने क्या लिखा है कि वो पर्सन्स को हम नोटिफाइड करेंगे रजिस्ट्रेशन लेने के, ठीक है। तो जो लैंग्वेज थी सेक्शन 23 की, जो कि हमने अपनी मैगजीन में दी थी, उसमें और इसमें अब चेंज आ चुका है। तो अगर किसी ने हमारी मैगजीन पढ़ी होगी तो उसमें वो देख लेगा कि भाई क्या-क्या चेंजेस इसके अंदर हुआ है। ये वाली बात क्लियर हो गई? हाँ सर, ये वाली बात क्लियर हो गई। इसके बाद क्या चेंज हुआ है जरा ध्यान से समझिए। इसके बाद ये जो चेंज हुआ है, ठीक है, सेक्शन 30 के अंदर चेंज हुआ है। सेक्शन 30 था रिवोकेशन का, ठीक है ना। तो रिवोकेशन के टाइम लिमिट बढ़ाना चाह रहे थे, तो लॉ में लिखा हुआ था कि 30 दिन, उसके बाद कमिश्नर से अप्रूवल लेके ये वो सब। उन्होंने कहा सब चीज को खत्म करो, अब जो टाइम लिमिट होगी हम लॉ के अंदर लिखेंगे ही नहीं, ठीक है ना, हम उसकी जगह पर रूल्स के अंदर लिखेंगे।
कि कब रिवोकेशन हो सकता है, तो कभी छः महीने कर देंगे, कभी तीन महीने। तो उन्होंने लॉ से हटाकर उस चीज़ को किसके अंदर लिया है, रूल के अंदर, तो इसलिए उन्होंने प्रोविजो को वहां से डिलीट कर दिया। ठीक है, तो अब आपको रिवोकेशन में मदद मिलने वाली है और हो सकता है ये सेक्शन बैक डेट से इफेक्ट हो जाए, तो जिनके पुराने रजिस्ट्रेशन कैंसिल हुए हैं तो उन्हें रिलैक्सेशन मिल जाएगा। ये भी फाइनेंस एक्ट में चेंज नहीं था, लेकिन जो लोकसभा में finance bill, sorry finance bill act नहीं, ठीक है, Finance Bill में चेंज नहीं था, जो लोकसभा में अभी Finance Bill पेश हुआ है, ठीक है, उसके अंदर ये चेंजेस है। ठीक है, इसके अलावा बात क्या कर रहे हैं, सेक्शन 62, सेक्शन 62 हमारा होता था बेस्ट जजमेंट असेसमेंट का। अब उन्होंने क्या बोला है कि भाई वहां पर 30 दिन का समय होता था, ठीक है, 30 दिन के समय को बढ़ाकर ये 60 दिन कर रहे हैं, लेकिन ये कह रहे हैं नहीं भाई साहब, ठीक है ना, अगर आप 60 डेज से, यहां पर देखो लिखा हुआ है, he may furnish the same within a further period of 60 days on payment of additional late fees. तो अब आप एडिशनल लेट फीस पे कर कर हंड्रेड रुपीज पर डे की एडिशनल लेट फीस पे कर कर जो आपका बेस्ट जजमेंट असेसमेंट होता था उसके बाद आप अपनी रिटर्न फाइल कर सकते हैं। तो सेक्शन 62 में यहां पर आपको रिलैक्सेशन दिया गया है, लेकिन रिलैक्सेशन के लिए आपको सौ रुपये, ठीक है ना, पर डे की लेट फीस देनी पड़ेगी। पहले ऐसी कोई लेट फीस का, ठीक है, जिक्र नहीं था सेक्शन 62 में। हालांकि इसका पूरा एनालिसिस जब हमारा एक्ट आ जाएगा हम उसके अंदर करेंगे और अपनी मैगजीन के अंदर करेंगे। लिखा है provided that where registered person fails to furnish a valid return within 60 days of service of assessment order, कि अगर आप 60 दिन के अंदर भी अपनी रिटर्न फाइल करने से रह गए, he may furnish the same within a further period of 60 days, ठीक है ना, on payment of additional late fees of hundred rupees, ठीक है ना। तो अगर आपके पास असेसमेंट ऑर्डर आ गया, उसके बाद आप पहले 30 दिन का समय था, आप 60 का कर दिया, 60 के बाद फिर 60 का कर दिया, मतलब 120 दिन तक आप कर सकते हो, लेकिन लेट फीस लगेगी। इसके बाद जो सबसे बड़ा चेंज हुआ है वो हुआ सेक्शन 109 में। सेक्शन 109 किस चीज की बात करता था? ये कहता था कि भाई एपलेट ट्रिब्यूनल और उसकी बेंचेज कैसे बनेगी। तो आप सब लोगों को इंतजार था एपलेट ट्रिब्यूनल्स का, तो पूरे सेक्शन को ही बदल दिया इन्होंने। तो पूरा सेक्शन बहुत लंबा सेक्शन है, अपनी मैगजीन में इसकी चर्चा करेंगे। इसके बाद इन्होंने सेक्शन 110 को चेंज करा। सेक्शन 110 में क्या था कि president and members of appellate tribunal, qualification, appointment और कंडीशन ऑफ सर्विस, कि भाई जो एपलेट ट्रिब्यूनल के प्रेसिडेंट होंगे, मेंबर्स होंगे, उनकी क्वालिफिकेशंस क्या होगी, उसके अंदर भी इन्होंने चेंज करा। ठीक है, इसके बाद क्या चेंज करा भाई, ये पूरे के पूरे सेक्शन मैगजीन में आपको कवर अप करा के देंगे। इसके बाद इन्होंने फाइनेंशियल एंड एडमिनिस्ट्रेशन पावर जो कि सेक्शन 114 में है, उस वाले सब सेक्शन को भी चेंज करा है।
सब्स्टिट्यूट कर दिया है, यहाँ पर नया सेक्शन डाल दिया है, ठीक है। इसके बाद इन्होंने सेक्शन 117 में अमेंडमेंट करी। अब आप कहोगे सर सेक्शन 117 क्या होता है? भाई सेक्शन 117 होता है अपील टू हाई कोर्ट। तो अपील टू हाई कोर्ट के सेक्शन में भी इन्होंने चेंज करा। फिर इन्होंने सेक्शन 118 में चेंज करा, अपील टू सुप्रीम कोर्ट, उसके अंदर भी चेंज करा। फिर इन्होंने सेक्शन 119 के अंदर चेंज करा, ठीक है सर। 119 किसके लिए होता है? Some dues to be paid notwithstanding appeal. तो ये जो सारे सेक्शन अपील से रिलेटेड थे, इन्होंने सबके सब सेक्शन को बदल दिया। और ये सारे सेक्शन जो आपको Finance Bill मिला था फरवरी में, उसके अंदर चेंज नहीं था, लेकिन जो अभी इन्होंने लोकसभा में पास करा है उसके अंदर ये सारे चेंजेस हैं। तो अगर आप ये सारे चेंजेस समझना चाहते हैं, ठीक है ना, जो ये Finance Bill Lok Sabha में पास हुआ है, अगर आप ये सारे चेंजेस समझना चाहते हैं तो इस बार की मैगजीन जरूर ले लेना। मोटा मोटा मैंने चेंजेस आपको बता दिए, बाकी के लिए डिटेल वीडियो बनाएंगे, ठीक है ना, और अपनी मैगजीन में कवर अप करेंगे। तो मैगजीन का सब्सक्रिप्शन लेना ना भूलें। आपको कैसी लगी ये वीडियो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना, और अगर आपको इसकी कॉपी चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ले सकते हैं। सर अभी वीडियो कम आ रही है, कोई टेंशन नहीं है, अभी थोड़ा सा बिजी चल लो, जैसे ही फ्री होऊंगा वीडियो आ जाएगी। और सीए इंटर वाले भी परेशान ना हो, ठीक है, सीए इंटर वालों के लिए भी वीडियो आ जाएगी बहुत जल्दी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ, ठीक है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। Thank you for watching.